हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं शालिनी कपूर और आप देखते रहिए दूरदर्शन का मशहूर प्रोग्राम गुफ्तगू हर शनिवार रात साढ़े आठ बजे और हर इतवार दोपहर साढ़े बारह बजे सिर्फ और सिर्फ dd urdu पर।
आदाब, नमस्कार, बहुत बहुत इस्तकबाल है आप सभी का। और आज हमारे साथ मौजूद हैं बॉलीवुड के जाने माने और बेहद टैलेंटेड एक्टर, जिन्होंने विलन के किरदार को इतनी खूबसूरती से निभाया कि लोग उनके कायल होते चले गए, जिन्हें हमने साउथ की फिल्मों से लेकर बॉलीवुड तक कई शानदार फिल्मों में देखा। साथ ही वेब सीरीज में भी ये बेहतरीन काम कर रहे हैं। एक हिंट दूं, चेन्नई एक्सप्रेस के थंगावली, कुछ याद आया? जी हाँ, गुफ्तगू में आज मुलाकात जोधा अकबर, दबंग टू, रेड्डी, चेन्नई एक्सप्रेस, सूर्यवंशी और शेरशाह जैसी सुपरहिट फिल्मों में काम कर चुके दबंग अभिनेता निकितिन धीर से।
निकितिन धीर, जिनका शुमार बॉलीवुड के बेहतरीन एक्टर्स में से किया जाता है, फिल्मी परिवार से ताल्लुक रखने वाले निकितिन धीर ने अपने करियर की शुरुआत फिल्म जोधा अकबर से की थी, जिसमें इनके साथ ऋतिक रोशन और ऐश्वर्या राय जैसे बड़े स्टार्स मौजूद थे। बावजूद इसके निकितिन धीर फिल्म में अपनी छाप छोड़ने में कामयाब रहे और कई बड़े प्रोड्यूसर्स ने इनको अपनी फिल्मों के लिए साइन कर लिया। जहां एक तरफ रेडी, दबंग टू, हाउसफुल थ्री, शेरशाह और सूर्यवंशी जैसी फिल्मों में ये नजर आए, वहीं दूसरी तरफ शाहरुख खान के साथ आई फिल्म चेन्नई एक्सप्रेस में विलन के किरदार ने इन्हें रातों रात तंगा बली के नाम से मशहूर कर दिया। मजबूत कदकाठी और अपनी शानदार एक्टिंग के चलते बॉलीवुड में अपना खास मकाम बना चुके निकितिन धीर फिल्मों के साथ-साथ टेलीविजन और वेब सीरीज में भी शानदार काम कर रहे हैं। अगर बात करें इनकी निजी जिंदगी की, तो मशहूर अदाकारा कृतिका सेंगर के साथ इन्होंने शादी की है और अपनी जिंदगी में ये बेहद खुशहाल वक्त गुजार रहे हैं।
बहुत बहुत इस्तकबाल है आपका हमारे इस ख़ास प्रोग्राम में।
मुझे बुलाने के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया।
निकितिन, सबसे पहले ये बताइए कि आपकी पर्सनैलिटी, आपकी कद काठी इतनी शानदार है, आपकी एक्टिंग इतनी शानदार है, तो फिर आपने विलन के तौर पे एंट्री क्यों की जोधा अकबर से?
एक्चुअली इसके पीछे एक इंटरेस्टिंग कहानी है। मैंने एक फ़िल्म साइन की थी शुरुआती दौर में, जो जिसमें मैं एक हीरो था।
अच्छा।
और फिल्म की शूट चल रही थी और मिडवे कहीं प्रोड्यूसर और डायरेक्टर में कुछ अनबन हो गई, जिसकी वजह से शूट बंद हो गई।
हम्म।
और फिर से मुझे स्ट्रगल करना पड़ा और वही ऑफिसेज़ के चक्कर और सब कुछ।
हम्म।
इसी दरमियान पता चला कि आशुतोष जी बना रहे हैं जोधा अकबर, तो मैं उनसे किसी और सिलसिले में मिलने गया था, लेकिन उन्हें मैं उस फिल्म की विलन के लिए अच्छा लगा, तो मैंने उनसे कहा भी कि सर मैं यहाँ हीरो बनने आया हूँ, आप मुझे कहाँ विलन में फंसा रहे हैं।
विलन बना रहे।
तो उन्होंने कहा कि नहीं नहीं, इस फिल्म में बहुत अलग किस्म का एक है, और ऋतिक ने धूम टू की थी और ऐश्वर्या ने भी, इन दोनों की धूम टू लगी थी, तो ये मतलब हिंदुस्तान के सबसे बड़े स्टार थे उस समय।
हम्म।
तो मुझे लगा एज ए न्यू कमर अगर इतने बड़े एक्टर्स के सामने मुझे मौका मिल रहा है अपना हुनर दिखाने का, अगर एक सीन भी मैं ढंग से कर गया तो मेरी बहुत बड़ी जीत होगी।
हम्म। हम्म।
इसी सबको अपने दिमाग में रखते हुए, ज़्यादा ना सोचते हुए मैंने जोधा अकबर की। और फिर उसके बाद एक और फिल्म हमने साइन की जहाँ पर हमें हीरो लिया गया, लेकिन कुछ रीजंस की वजह से उस समय दौर ऐसा था कि चीज़ें नहीं हो पाई।
हम्म। हाँ।
तो फिर इस इंडस्ट्री में जब आप एक से दो, दो से तीन फिल्मों में एज अ विलन आते हैं, तो लोगों का एक नज़रिया आपकी तरफ वैसा बन जाता है।
हम्म। हम्म। तो डेस्टिनी ने आपको विलन बना दिया।
हाँ, बोलते ना, आप जितनी भी कोशिश कर लो नाक खींच कर वहीं ले जाता है।
हम्म।
लेकिन हम भी वैसे हैं जो बायोग्राफीज़ वगैरह बहुत पढ़ते हैं। अगर शत्रुघ्न सिन्हा साहब और विनोद खन्ना साहब बन सके तो शायद हम भी कहीं ना कहीं बन जाएं, क्या पता।
बिल्कुल।
बट ऑन अ सीरियस नोट, हमेशा से यही सोचा है कि काम अच्छा करना चाहिए। जैसे आपने कहा कि you know काम से अपने आप लोग आपको पसंद करते हैं, अगर आप अच्छा अपना किरदार पूरी ईमानदारी से निभाएं तो यही एक अप्रोच रहा है मेरा, चाहे नेगेटिव हो पॉजिटिव हो, मैं उसे बहुत ईमानदारी से निभाता हूँ।
बिल्कुल। हम्म।
और टू बी वेरी ऑनेस्ट बहुत uh, मुझे बहुत मज़ा आता है एक्टिंग करके।
हम्म।
तो दैट्स बीन my थिंग.
अच्छा, आ, बहुत कम लोग जानते हैं कि आ, जाने माने एक्टर पंकज धीर आपके वालिद हैं और आपके दादा भी एक डायरेक्टर थे।
जी। जी।
तो फिल्मों में आना, बॉलीवुड से जुड़ना एक इत्तेफाक है या फिर आपकी भी चाहत थी कि मैं फिल्मों में काम करूं, एक एक्टर बनूं?
आपने बिल्कुल सही कहा। मेरे जो दादाजी थे वो राइटर डायरेक्टर थे, मेरे फादर एक एक्टर हैं। तो जिस माहौल में हम हमारी परवरिश हुई, हम पले बड़े, तो हमें बचपन से मतलब इनकरेज किया जाता था कि आप फिल्में देखिए, एक आपका नज़रिया you know चीज़ों को लेकर के थोड़ा आर्टिस्टिक होगा।
हम्म। हम्म। हम्म।
लेकिन सच तो ये है कि जब मेरे फादर महाभारत कर रहे थे, करीबन मैं आठ नौ साल का था तब तब एक चाहत थी कि शायद मैं ये कर सकता हूँ।
अच्छा।
लेकिन उसके बाद बहुत मेरी दिली इच्छा थी कि मैं डिफेंस की किसी फील्ड में जाऊँ और लेकिन वो मैं नहीं हो पाया क्योंकि मेरी दादी जो हैं उन्होंने पार्टीशन वगैरह देखा था, तो वो कह वो मुझसे हमेशा कहती थी कि मैं शायद उस चीज़ को नहीं झेल पाऊँगी फिर से, मैंने बहुत देख लिया।
हम्म।
तो फिर उस चीज़ को दिमाग से ड्रॉप करते हुए आई थिंक मैं सत्रह साल का था तब से इस इसी लाइन में आ गया। और उस ज़माने में प्रोडक्शन में आप हाथ से पावती लिखते थे, वो प्रोडक्शन में सबसे छोटा काम वही होता था, एज इन सब लीस्ट रिस्पॉन्सिबिलिटी।
हाँ। अच्छा।
सिर्फ आप लिखिए, आपसे जो सीनियर होगा वो साइन करेगा और जो डेली आपके वर्कर्स हैं जिनको उस टाइम पे कैश में भी दिया जाता था, तो वो हम करते थे।
हम्म। हम्म।
तो आई थिंक वहीं से शुरुआत हुई और उतनी ग्रास रूट लेवल से आ, समझना स्टार्ट किया काम को। और जो एक स्ट्रगल होती है आपकी एज एन एक्टर, उसमें कतार इतनी लंबी होती है और इतने सारे ऑडिशंस होते हैं कि यही एक डिसीजन ले लिया था मैंने कि अगर काम मिलेगा तो अपने हुनर पे मिलेगा।
हम्म।
तो इसलिए बहुत कम लोग जानते हैं कि एज इन मेरे फादर कौन है। कभी मैंने उस चीज़ का जिक्र किया नहीं क्योंकि uh, मुझे नहीं लगा कि वो इतना ज़रूरी है, काम ज़रूरी है, मेरा काम बोलना चाहिए।
हम्म। हम्म। जी, जैसे आपने शुरुआत में बताया कि आपकी जो पहली फिल्म थी उसमें आप एज एन हीरो ही थे, आ, लेकिन डेस्टिनी कुछ ऐसी रही कि आप विलन बनते चले गए।
जी।
तो अभी आ, ये जो चेन, चेन्नई एक्सप्रेस फिल्म थी उसमें आपने इतना बड़ा किरदार निभाया तंगाबली का। अभी आप अपना नाम ना भी बताएं, अगर तंगाबली बोले तो लोग आपको पहचान लेंगे, वो इतना बड़ा किरदार है। तो क्योंकि आप तैयारी कर रहे हैं हीरो बनने के लिए और अब बन जाते हैं विलन।
देखिए, हम जितना थोड़ा बहुत सीखा है लाइफ से और इस जर्नी में, मुझे लगता है कि हर एक्टर ये मानेगा कि कोई भी मीडियम एक्टर से छोटा नहीं होता, हर एक्टर मीडियम से छोटा होता है। तो आज हम यहाँ बात कर रहे हैं, कैमरा है, तो कल को अगर हम स्टेज पर परफॉर्म कर रहे हैं तो वहाँ लोग होते हैं, आप रेडियो पर बात कर रहे हैं तो आपकी आवाज़ बात कर रही है।
हम्म। हम्म।
तो as an actor you are giving you hundred percent.
हम्म।
तो चाहे आप विलन का रोल करें या हीरो का करें, you have to give you hundred percent.
हम्म।
और जैसे आपने बात की चेन्नई एक्सप्रेस की, तो उसमें जो रोल है, जो आप नाम कह रही हैं तंगबली, उसमें तमिल उसका मतलब होता है मैन ऑफ गोल्ड।
हम्म।
तो जब लोग मुझे तंगबली बुलाते हैं तो मुझे बहुत अच्छा लगता है। और अगर आप नोटिस करेंगे तो उस फिल्म में मेरे डायलॉग्स बहुत कम थे, बहुत कम, ज़्यादातर मैं साइलेंट था।
हम्म।
इतना साइलेंट होने के बावजूद ज़्यादा एक्सप्रेशन मुझे मना किया गया था ताकि लोगों को ये ज़ाहिर ना हो कि इस किरदार को हिंदी आती है।
हाँ।
तो ज़्यादातर एक पोकर फेस था फिल्म में।
हाँ।
उसके बावजूद लोगों को मेरा काम इतना अच्छा लगा, तो आई थिंक मेरे लिए बहुत बड़ा एक अवार्ड ही है एक तरह से। तो I mean I feel really blessed about it.
एक तरफ दीपिका पादुकोण और दूसरी तरफ शाहरुख खान, तो कैसा एक्सपीरियंस रहा आपका उनके साथ?
जी जी।
गोल्डी मीट मटन मसाले जो आपके हाथ का मटन खाए जिंदगी भर आपका हो जाए।
जहाँ जाए रिश्ते बनाए गोल्डी मसाले।
बहुत ही बढ़िया एक्सपीरियंस रहा, बहुत ही यादगार एक्सपीरियंस रहा मेरे लिए। जैसे आपने कहा दोनों इतने बड़े स्टार थे और मैं अपना एक कोने में अपनी कुर्सी लगा के बैठा रहता था, लेकिन शाहरुख खान साहब इतने बढ़िया इंसान भी हैं कि मुझे याद है दूसरे दिन या कुछ उन्होंने मुझसे कहा अपनी कुर्सी यहाँ ले आओ, मेरे पास आकर बैठो।
हम्म।
तो बड़ा मुझे थोड़ा सा नर्वस सा लगा क्योंकि इतने मतलब उनको हम बचपन से देखते आ रहे हैं and you look up to him as an as an actor, is a huge star. लेकिन जब उन्होंने बात करना शुरू किया तो इतने नॉर्मल, इतने बढ़िया इंसान लगे वो।
हम्म।
और और मुझे याद है कि चेन्नई एक्सप्रेस की जर्नी में कई बार मुझे बहुत थ्रेटनिंग डायलॉग्स उन्हें बोलने पड़ते थे, जहाँ मैं उनको धमकी दे रहा हूँ, डरा रहा हूँ, तो उसकी रिहर्सल हम करते थे।
हाँ।
तो मैं उनसे अक्सर पूछा करता था, सर क्या मैं ऐसे कर सकता हूँ, क्या मैं आपको यहाँ छू सकता हूँ, ये कर सकता हूँ?
हम्म।
तो उन्होंने मुझसे साफ लफ्ज़ों में कहा कि तुम्हें जो करना है करो और खुल के काम करो।
हम्म। अच्छा।
तो जब उन्होंने मुझे छूट दे दी और रोहित सर जो बहुत बड़ा हाथ है तंगबली के पीछे, उन्होंने मुझे हमेशा कहा कि तू जो है हमारी फिल्म का विलेन नहीं है, तू सेकंड लीड है, तुझे चाहे इस लड़की से प्यार हो ना हो, तेरी शादी होने वाली थी, कोई और लेकर भाग गया, बस तुझे इस बात की खुन्नस है।
हाँ। हाँ। उन्होंने क्या कुछ टिप्स दिए आपको? हाँ। हाँ। हम्म। हम्म।
मुझे याद है आज भी हम जब प्रेस कॉन्फ्रेंस में बैठे थे तो एक जर्नलिस्ट ने कहा कि आप फिल्म के विलेन हैं, तो रोहित सर ने करेक्ट किया कि नहीं ये सेकंड लीड है मेरी फिल्म का, इस फिल्म में विलेन नहीं है कोई।
हम्म। हम्म।
तो एक इतने बड़े डायरेक्टर का आपके लिए इतनी बड़ी बात कहना आई थिंक इज़, जैसे मैंने आपसे कहा, these are the small awards which matter a lot to an actor. और यही सब चीज़ों की वजह से मुझे लगता है आज भी ग्यारह साल हो जाएंगे उस फिल्म को और आज भी लोग इतना पसंद करते हैं उसको।
उस कैरेक्टर को याद रखा है लोगों ने।
जी जी जी।
जी।
तो आई थिंक क्या ये सब कुछ चीज़ें ऐसी हो, हो जब बन जाती हैं कभी कभी, जैसे जैसे मैजिक कहते हैं।
फिल्म में आपका एक सीन भी था, फाइट सीन था शाहरुख के साथ।
जी जी।
तो जब इतना बड़ा आ, कोई एक्टर सामने होता है और फाइट सीन आपका था, तो उसके लिए आपने कितनी तैयारी की थी? क्योंकि आ, तैयारी किस तरह की की थी कि कोई गलती की गुंजाइश ना रहे?
नहीं नहीं, आ, फाइट में मैं बहुत अच्छे से ट्रेंड हूँ तो मुझे बहुत मज़ा भी आता है फ़ाइट करके।
हम्म।
और शायद बहुत कम लोग जानेंगे लेकिन शाह सर एक्शन में माइंड ब्लोइंग है।
हम्म।
मतलब मैंने उनसे करीबन 10-12 चीज़ें सीखी होंगी।
हम्म।
उनका रिएक्शन, उनका टाइमिंग, उनकी इंटेंसिटी बहुत कमाल की है।
हम्म। हम्म।
और अगर आप चेन्नई एक्सप्रेस का पूरा क्लाइमैक्स देखेंगे तो कहीं भी हमने बॉडी डबल यूज़ नहीं किया है।
हाँ।
और हमने करीबन चौदह या सोलह दिन शूट किया है वो क्लाइमैक्स।
अच्छा।
और पूरी भीड़, you know, फॉलिंग और खून गिरना पड़ना सब कुछ, और बिल्कुल मुझे कहीं ऐसा नहीं लगा कि मैं इतने बड़े सुपरस्टार के साथ काम कर रहा हूँ।
हम्म।
और भगवान की बहुत कृपा रही कि किसी को चोट नहीं लगी, कुछ नहीं हुआ और बहुत प्यार से वो पूरा सीक्वेंस हो गया। लेकिन मतलब जैसे आप कह रही हैं, कद काठी से कुछ मुझे नहीं लगता इतना फ़र्क पड़ता है। इट्स जो जान एक इंसान में होती है वो आप जब स्क्रीन पर दिखाते हैं, that's all that matters.
हम्म। Hmm.
And वो खुद भी इतने सीनियर एक्टर हैं and he so well trained, इतने मंझे हुए हैं कि बहुत स्मूथली चीज़ें हो जाती हैं।
हम्म। रियल लाइफ में आप विलन हैं, लेकिन रियल लाइफ में आप बहुत भोले भाले निकले।
जी।
आपने अरेंज मैरिज कर ली, तो अपनी शादी के बारे में कुछ बताइए, कैसे हुई, कैसे पसंद किया?
जी, एक्चुअली हमारी जो मैरिज है वो अरेंज नहीं है इन अ वे। हम एक दूसरे को लाइक करते थे, कृतिका और मैं, और ऐसा हुआ कि मेरे फादर ने कृतिका के साथ कुछ काम किया और उन्हें कृतिका बहुत अच्छी लगी।
अच्छा। हम्म।
तो ऐसी ही बात से बात निकली और उन्होंने मुझ, मुझे इस बात पर जोर दिया कि बहुत अच्छी लड़की है एंड you know तुम्हें इस बारे में सोचना चाहिए।
हम्म। हम्म।
तो I don't think it's a it's true that it's arranged marriage. I think we used to like each other और वो चीज़ हमारी फैमिली तक बहुत जल्द पहुंच गई। तो हमने फिर फैसला किया कि हम शादी करेंगे।
हम्म।
तो एंड I think हम जिस तरह से एक हमारा एक इंडियन फैमिली सिस्टम होता है, जब आपके माँ बाप को कुछ चीज़ें पसंद आती हैं तो it becomes very easy for you.
हम्म।
और कृतिका जिस किस्म की लड़की थी, I respect her a lot as an actor, पर I respect her more as a human being.
हम्म। हम्म।
मतलब हमारी लाइन ऑफ वर्क में एंड जस्ट जनरली जो उसका माइंडसेट है, she is a pillar of strength for me. बहुत मतलब so that was the biggest respect I had for her.
हम्म। जब आप लोगों की शादी हुई तो बहुत सारे आर्टिकल्स की हेडलाइन ऐसी थी कि थंगा तंगावली और झांसी की रानी की हुई शादी।
जी।
तो जब इस तरह की कभी हेडलाइंस किसी और मुद्दे पे भी आप लोग पढ़ते हैं तो क्या अ, किस तरह से रिएक्ट करते हैं? हंसी आती है, गुस्सा आता है?
गुस्सा तो बिल्कुल नहीं आता, हमें हंसी आती है। कई बार ऐसे भी आर्टिकल्स निकले कि फलाना हीरोइन के साथ मेरा कोई अफेयर चला, फिर कृतिका ने ऐसा किया वैसा किया, तो हम हंसते रहते हैं क्योंकि हमें पता है सब झूठ है।
हम्म। हम्म। हम्म।
लेकिन हमारे देश में कोई ऐसा सिस्टम नहीं है कि हम जो हमारे बारे में गलत खबर फैला रहा है उसको हम अकाउंटेबल नहीं कर सकते, चाहे फिर वो यूट्यूब चैनल हो या कुछ हो।
हम्म। हम्म, बिल्कुल।
अब्रॉड जो है ऐसी चीज़ों आप सू करो तो you can you know sue them financially for you know whatever they are saying.
हम्म। hmm.
लेकिन यहाँ पर ऐसा नहीं है।
तो क्या करे आदमी, you just laugh it off, क्योंकि आपको आपका सत्य पता है, तो बहुत फ़र्क पड़ता है उससे।
हम्म। किस तरह के किरदार आप आगे करना चाहते हैं? रोमांटिक लवर बॉय और भोले भाले लड़के का किरदार, ऐसे किरदार आप करना चाहेंगे?
देखिए, हर इंसान की एक कदकाठी होती है, तो मुझे ये बात तो पता है कि मैं कभी ऐसा किरदार नहीं कर सकता जिसको देखकर तरस आए, क्योंकि मेरा डील डॉल ऐसा है और मुझे ऊपर वाले ने बनाया ऐसा है कि आ, मेरे शरीर में एक अलग लचक है, तो उसको मद्देनज़र रखते हुए I want to do roles जो आ, जिनको which I feel will complement me, और जो रोल्स ऐसे जो जैसे एक योद्धा का रोल हुआ या कुछ एक फ्रीडम फाइटर का रोल हुआ, मुझे बहुत पसंद है ये जॉनर जो मट्टी से जुड़ा हो।
हम्म। हम्म। हाँ। हम्म। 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 हम्म।
मुझे वैसे कुछ फिल्में करने का की बहुत आशा है और और यही आस है कि होगा, कभी ना कभी होगा।
हम्म।
So let's see.
आ, कभी आपको ऐसा लगा कि आपकी पर्सनैलिटी की वजह से जिस तरह के रोल्स आपको मिलने चाहिए वो कम मिलते हैं, कभी ऐसा लगा?
आई थिंक मेरे साथ ही नहीं, हर एक्टर के साथ होता है।
हम्म।
हर एक्टर को अपने पर्सनालिटी के हिसाब से ही रोल मिलता है।
हम्म।
जो एक्स कर सकता है वो वाई नहीं कर सकता, जो वाई करता है वो जेड नहीं कर सकता।
हम्म। हम्म।
तो आई थिंक uh, समझदारी इसी में है कि आप अपने डील डॉल को एक्सेप्ट कीजिए और जो काम आपको मिल रहा है उसको पूरी शिद्दत से कीजिए।
हम्म। हम्म।
और uh, मुझे लगता है काम करते करते ही काम आता भी है और मिलता भी है।
हम्म।
और आप अपने बस आई थिंक आपको अपने ऊपर कॉन्फिडेंस होना चाहिए कि मुझे जिस तरह से ऊपर वाले ने बनाया है वो कुछ सोच कर ही मुझे बनाया होगा, और मेरे दिमाग में अगर ये थॉट है कि मुझे इस लाइन में आना है और यहाँ पे करना है काम, तो मुझे अपने ऊपर भरोसा रखना पड़ेगा।
हम्म। हम्म। हम्म।
क्योंकि ये लाइन ऐसी है, आपके पास आज काम है तो सब लोग कह रहे हैं वाह बहुत अच्छा है, सब अच्छा है।
हम्म।
जब काम नहीं है तो वही लोग आपकी हर चीज़ को ऊपर से नीचे तक गिना देंगे कि ये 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 कमी है।
हम्म।
जब आप अच्छा कर रहे हैं तो वही कमियां आपके प्लस में हैं। आई थिंक इट हर एक एक्टर के साथ, हर इंसान के साथ ऐसा होता है।
हाँ।
तो आई थिंक uh, सबसे ज़रूरी बात है that you should love yourself and respect yourself. तो आप अपने आप दैट विल शो, तो आप दूसरों को भी उसी तरह से ट्रीट करेंगे।
हम्म।
तो I feel that is very important. बाकी जैसे आपने कहा कि हर actor I feel is limited कहीं ना कहीं डील डॉल, कोई भी ऐसा एक्टर नहीं है जो सब कुछ कर सकता है three sixty, there is nobody.
हम्म। हम्म।
So yeah, तो आई think you have to जो जिस जो आपका दायरा है उसमें आप रहिए एंड कोशिश कीजिए उस दायरे को बढ़ाने की, लेकिन उसी दायरे में बहुत कुछ है करने को।
हम्म। हम्म। अभी आने वाले वक्त में आप किन फिल्म्स में या किस तरह की वेब सीरीज़ में काम कर रहे हैं, कैसे रोल्स हैं आपके उसमें?
जी आ, मैं एक बहुत बेहतरीन वेब सीरीज़ अभी मैंने थोड़े टाइम पहले उसकी शूट ख़त्म की, जिसका नाम है इंडियन पुलिस फोर्स।
हम्म।
वो रोहित सर बना रहे हैं और अमेज़ोन पे आने वाली है और बहुत ही अच्छा किरदार उन्होंने मुझे दिया है उसमें और बहुत आशा है मुझे उस वेब सीरीज़ से भी कि लोगों को काम पसंद आएगा।
हम्म।
तो वो अनाउंस करेंगे, मुझे लगता है बहुत जल्द रिलीज़ होने वाली है। और एक मेरी कन्नड़ फिल्म है जिसका नाम है मार्टिन, उसमें भी बहुत इंटरेस्टिंग किरदार है, विलन है लेकिन बहुत इंटरेस्टिंग है, बहुत रूप है उसके, तो वो भी आई थिंक क्रिसमस तक लगेगी।
अच्छा। हम्म। हम्म। हम्म।
तो फ़िलहाल ये दो हैं इनका काम चल, जो साउथ फिल्म है उसका काम बस ख़त्म होने वाला है। उसके बाद एक आध प्रोजेक्ट्स पर काम स्टार्ट हो जाएगा नवंबर से, लेकिन जैसे आप जानती हैं थोड़ा काम होने के बाद हम उसके बारे में बात करते हैं क्योंकि इट्स ईजियर.
बिल्कुल बिल्कुल, पहले रिवील नहीं करते।
जी जी
जैसे आपने कहा कन्नड़ फिल्म आप कर रहे हैं, तो इसके लिए क्या आपने कन्नड़ सीखी है या कैसे किस तरह से डायलॉग्स बोलते हैं?
जी जी नहीं, बिल्कुल नहीं, ये मेरी पहली कन्नड़ फिल्म है जो मैं कर रहा हूँ।
हम्म।
तो लकीली इसमें ऐसा है कि जो ये किरदार है ये हिंदी भी बोलता है, इंग्लिश भी बोलता है और आजकल पैन इंडिया फिल्म्स का दौर है, तो आपका विलेन अगर हिंदी, थोड़ा कन्नड़, थोड़ा इंग्लिश बोले तो ऑडियंस एक्सेप्ट करती है।
अच्छा। हम्म। हम्म। हम्म।
तो उसी को मद्देनज़र रखते हुए, क्योंकि ये फिल्म ऑल इंडिया रिलीज़ होने वाली है, हिंदी में भी डब होने वाली है, तो उन्होंने ऐसे रखा है कि किरदार हिंदी भी बोलता है, कन्नड़ भी और इंग्लिश भी।
हम्म।
तो जो कन्नड़ के डायलॉग्स हैं उसको हम थोड़ा बहुत याद करके उसी समय बोल देते हैं, सुर ताल लय समझ के।
अच्छा। हम्म।
बाकी हिंदी इंग्लिश तो हमें आती है तो मैनेज कर लेते हैं।
हम्म। एक्टिंग के अलावा और किन चीज़ों का आप शौक़ रखते हैं?
एक्टिंग के अलावा मुझे फ़िटनेस का बहुत शौक़ है और मार्शल आर्ट्स का मुझे बहुत शौक़ है, तो अपने फ्री टाइम में मैं इनके ऊपर बहुत ध्यान देता हूँ।
हम्म। अच्छा।
I really enjoy it.
अच्छा, आपके फादर से अ, जुड़ा एक किस्सा बहुत मशहूर है। उन्हें पहले अर्जुन का रोल ऑफ़र हुआ था, लेकिन उनसे उनकी मूछें शेव करने के लिए कहा गया था और वो करना नहीं चाहते थे, इस इस वजह से उन्होंने वो रोल छोड़ दिया।
जी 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 जी
तो क्या आप कभी ऐसी सिचुएशन आपके सामने आई किसी रोल को लेकर के, तो आपका क्या होगा उस पर रिएक्शन?
जी हमारी जिन जिन्हें मैं जिन कुछ लोगों को अपना गुरु मानता हूँ या जिन लोग को मैं अपना क्या कहते हैं एक प्रिंसिपल ऑफ थॉट मानता हूँ इस इंडस्ट्री में, उन उनकी कुछ कही हुई बातें हैं जिनका मैं बहुत कोशिश करता हूँ कि उस राह पर चलूँ।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो जैसे आज की तारीख में ओटीटी का बहुत ज़माना है, तो न्यूडिटी और ऑनलाइन अपना ऑन स्क्रीन किसिंग और ये सारा कुछ मैं नहीं करता, अभी से नहीं, शुरू से ही नहीं करता।
हम्म। हम्म।
तो पता नहीं कितने मेरे शोज़ छूट गए, कितना कुछ छूट गया। लोग कहते हैं अरे यार आपकी फिज़ीक है आप दिखाइए। मैंने कहा मैंने इसके लिए नहीं मतलब किया है कि you know I don't want to do this.
हम्म।
तो आई थिंक कुछ प्रिंसिपल्स मेंटेन किए हैं मैंने, मूछ दाढ़ी वगैरह के नहीं, लेकिन ऐसे ऐसे प्रिंसिपल्स कि जो भी काम आज से बीस साल बाद भी अगर कहीं दिखे तो हम अपनी फैमिली के साथ बैठकर देख सकते हैं।
हम्म। बैठकर देख सकें।
तो I have always kept that. हमारे जो सीनियर्स थे जिनको मैं बहुत इज्जत देता हूँ, उन्होंने मुझे दो तीन चीज़ें बोली थी तो उसको मैं आज तक मेंटेन करता हूँ।
हम्म। बॉलीवुड के बहुत सारे एक्टर्स अब हॉलीवुड का रुख कर रहे हैं, तो क्योंकि आपकी पर्सनैलिटी ऐसी है कि वहाँ के लिए एकदम सूटेबल है, तो क्या कोई आपका ऐसा प्लान है या वहाँ से कोई ऑफ़र आपको आया हो?
जी। जी। आई थिंक आपको हर एक एक्टर ये बताएगा कि हमारी लाइन में कोई प्लान काम नहीं करता है, वो सब ऊपर वाले के हाथ में होता है।
हम्म।
जो आपका समय सही हो तो हर चीज़ हो जाती है।
हम्म।
तो या आ, आपके हाथ में जो काम हो, you do it to the best of your ability. अगर कहीं और से काम का ऑफर आएगा और अगर अच्छा हुआ तो ज़रूर करेंगे, क्यों नहीं।
हम्म। आपका पसंदीदा एक्टर कौन सा है?
पसंदीदा एक्टर
हम्म। चाहे वो पुराना हो या फिर नया एक्टर हो।
I think दिलीप कुमार साहब, वन एंड ओनली,
हम्म।
मतलब कमाल के एक्टर थे वो।
कोई है ऐसा एक्टर जिसके काम से आप ज़्यादा मुतासिर होते हो और आपको लगता हो कि कुछ इनकी तरह मैं भी एक्टिंग में अपने शामिल करूं?
ऐसे तो बहुत एक्टर्स हैं, लेकिन मुझे आ, मेरी पर्सनल थिंकिंग है कि आप चाहे आप पंद्रह एक्टर्स को को आप देखें, आपको लगे कि ये मुझे इंस्पायर करते हैं, लेकिन आपका एक अपना एक स्टाइल, अपना एक बोलने का अंदाज़ या नहीं होगा तो आप ऑडियंस के साथ क्लिक नहीं करेंगे।
हम्म।
तो बहुत हमारे सीनियर एक्टर्स को मैं बहुत रिगार्ड करता हूँ, उनको बहुत ऑब्जर्व भी किया है मैंने। तो मैं यही कोशिश करता हूँ कि उनसे जो कुछ अच्छे पॉइंट्स मैं लूँ, लेकिन अपना इंडिविजुअलिटी नहीं खोऊँ, क्योंकि मेरा एक बोलने का अपना स्टाइल है, सब कुछ है।
हम्म।
मैं I don't want to change that, क्योंकि वरना it looks like you are mimicking somebody, और ऐसे एक्टर्स हैं हमारे यहाँ, तो I don't want to be like that, I want to be myself.
हम्म। अभी आप और क्या प्लान कर रहे हैं, किस तरह का काम आपको और करना है, कोई ड्रीम रोल?
अभी तो शुरुआत की है मैम, बहुत काम करना है अभी तो। I have just taken baby steps.
हम्म।
मैं थोड़ा सा काम को लेके सेलेक्टिव होता हूँ। I try to make sure कि अगर मैंने एक रोल किया, बार बार वही रोल ना करूँ।
हम्म।
आई uh, अगर आप मेरा करियर चाहे छोटा हो बड़ा हो जो भी हो, लेकिन मैंने अपने आप को कभी रिपीट नहीं किया है। Always try to do different roles.
हम्म।
तो बस यही एक कोशिश रहती है मेरी कि हर बार कुछ अलग, थोड़ा अलग, थोड़ा सा अलग कोशिश करूँ।
हम्म।
और ड्रीम रोल्स तो बहुत है मैम, जिस दिन होंगे तो मैं ज़रूर बताऊंगा।
बिल्कुल। अगर आ, कभी आ, कोई रोमांटिक फिल्म उसका रीमेक बने तो आप कि, किस फिल्म में काम करना चाहेंगे?
मैम मेरी all time favourite, one of my all time favourite films is Jackie Shroff sir की हीरो।
hmm. हम्म।
मुझे लगता है it's a beautiful love story, और उनसे अच्छा लॉन्च मुझे नहीं लगता आज तक किसी को मिला होगा, at least in my life time.
हाँ। हम्म। तो आप चाहते हैं कि अगर उसका रीमेक बने तो आप वो रोल करें?
नहीं, मतलब ऐसी कोई कहानी हो, क्योंकि उसमें जो जो हीरो है वो मर्द है, मतलब बच्चा नहीं है।
हम्म। हम्म।
सो आई थिंक दैट मुझे वो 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 चीज़ मुझे बहुत अच्छी लगती है जब एक आपके हीरो में एक मर्द वाली बात हो, जो क्योंकि हम जिस जनरेशन में एटीज़ में हम पले बड़े, हम वैसे ही हीरोज़ को देखकर बड़े हुए हैं, तो हमारे लिए तो एक लव स्टोरी का भी जो एक दायरा है वैसा ही हमें लगता है।
हम्म। हम्म।
So I think that is one film which I feel is outstanding.
हम्म। कोई आपकी किसी फिल्म का या वेब सीरीज़ का कोई ऐसा डायलॉग जो आप हमें हमारे व्यूअर्स को सुनाना चाहें?
चेन्नई एक्सप्रेस का डायलॉग है कि वीरोडे वंदनी वीरोदे पोए माटे वेट्टी पीस पीस आके पार्सल अन्नु पीड़ो। मतलब कि तू अपने आप को बहुत बड़ा हीरो समझता है, लेकिन यहाँ से तेरे छोटे छोटे टुकड़े करके भेजूंगा।
हम्म, बहुत बढ़िया। अच्छा, अ, पिता बनने के बाद ज़िंदगी कितनी बदली है?
जी। बहुत बदली है और बहुत ही खूबसूरत एक्सपीरियंस रहा है।
हम्म।
और आई थिंक एक ग्रोथ होती है आपकी एज अ पर्सन, आपकी सोच में, आपकी प्रायोरिटीज़ में, हर चीज़ में।
हम्म।
आई थिंक करोड़ों लोग हर साल पिता बनते हैं, सबको यही फील होता होगा।
लेकिन थोड़ी वाट भी लगती है।
आई थिंक वो होता ही है, दैट्स पार्ट ऑफ लाइफ.
हम्म।
पर जिसे आप द आर्क ऑफ लाइफ कहते हैं, इट इज़ आई थिंक हर एक इंसान उससे गुजरता है।
हम्म। हम्म। आपने अ, साउथ की फिल्म्स भी ज़्यादा की हैं, बॉलीवुड की भी की हैं, तो अगर मैं कंपैरिजन आपसे पूछूं कि आपको काम करने में कहाँ ज़्यादा मज़ा आता है, साउथ की फिल्मों में या बॉलीवुड में? आता दोनों में मज़ा होगा, लेकिन एक होता है ना कि साउथ की फिल्में करने में मुझे ज़्यादा मज़ा आता है या बॉलीवुड की करने में ज़्यादा मज़ा आता है?
देखिए, अगर मैं सच कहूँ तो मुझे अपनी आ, हिंदी सिनेमा में काम करने में ज़्यादा मज़ा आता है, मातृभाषा है हमारी।
हम्म।
तो उसमें क्या होता है, आपका एक्शन रिएक्शन और हर चीज़ अलग होती है। जो जब आप साउथ में काम करते हैं आपको सीखने को बहुत कुछ मिलता है, क्योंकि उनका काम करने का एक अंदाज़ अलग है, उनका उनकी स्टोरी टेलिंग का अंदाज़ अलग है।
हम्म। हम्म।
तो एक एक्टर के लिए लर्निंग कर्व बहुत अच्छा है। लेकिन जो एक जिस भाषा में आप पले बड़े हैं, जब आप उसमें एक्टिंग करते हैं तो बहुत ज़्यादा रस आता है।
हम्म।
जैसे एक एक्टर के लिए कहा जाता है, if you don't need to find your words, आपका आधा काम हो गया है।
हम्म।
मतलब अगर मुझे सोचना नहीं पड़ रहा है कि मुझे बोलना क्या है, तो बहुत मज़ा आता है एक्टिंग करने में फिर।
हम्म। आपके वालिद भी जाने माने एक्टर हैं और आप लोग साथ में रहते हैं, तो अ, क्या कभी ऐसा होता है कि वो आपको आपके किसी रोल के लिए क्रिटिसाइज़ करें या फिर कुछ टिप्स दें कि नहीं तुम्हें ऐसा नहीं ऐसा करना चाहिए था?
नहीं, मेरे फादर ने मुझे हमेशा क्रिटिसाइज़ ही किया है, तो अभी तो मुझे उसकी आदत हो गई है।
हम्म।
लेकिन आ, मैंने आज तक कभी उनसे डिस्कस नहीं किया कि मैं क्या करूं क्या नहीं करूं। Decision has always been mine.
हम्म।
तो ताकि अगर गिरूँ पड़ूँ भी तो मैं किसी पे इल्ज़ाम नहीं देता।
हम्म।
चॉइस हैज़ बीन माइन। और वो भी इस बात को रिस्पेक्ट करते हैं कि मैं अपने आप अपने हिसाब से काम करता हूँ जो मुझे सही लगता है।
हम्म।
और I think हर एक्टर की एक अलग जर्नी, उनकी बहुत अलग जर्नी रही है मुझसे, तो I think we respect that as actors और बस इट्स ऑल गुड।
हम्म। आपके फादर भी हमारे इस प्रोग्राम में आए थे और उन्होंने आपके लिए कुछ कहा था, तो आप उनके लिए क्या कहेंगे इस शो में?
जी। मैं तो यही कहूँगा कि हर फादर अपने सन के लिए हीरो होता है।
हम्म।
तो मेरे फादर मेरे लिए हमेशा से और हमेशा हीरो रहेंगे।
हम्म।
मतलब उनको जब वो महाभारत कर रहे थे, it was one of the first shoots जो मैंने देखा था। मुझे याद है संडे के दिन मेरी माँ मुझे जाने देती थी उनके सेट पर कुछ घंटे।
हम्म। हम्म।
तो वो एक सीन था उनका जब उनका युद्ध था भीम के साथ, और उस ज़माने में डुप्लीकेट गधे नहीं थे, वो एक सीक्वेंस में रियल लोहे के गधे थे।
हाँ। अच्छा।
तो प्रवीण कुमार साहब जो भीम का किरदार कर रहे थे, उनके हाथ से मेरे फादर को यहाँ हाथ पर लग गया उनके, और मुझे याद है पूरे स्किन के सारे छर उनके छर्रे उड़ गए थे, पूरा खूनम खून था, लेकिन टेलीकास्ट था।
हम्म। हम्म।
तो वो दिन से लेकर रात तक शूट कर रहे थे, एंड में उनका हाथ शिवर करने लग गया था, सब हो रहा था। तो जब उनका उस लेवल ऑफ डेडिकेशन मैंने देखा है तो मैं उसी को अपना आधार मानता हूँ।
हम्म।
लोग मुझे हमेशा कहते हैं कि your father is an actor, तो तुम्हें बहुत ईजी हुआ होगा। जर्नी में ईजी नहीं हुआ, ना काम मिलने में ईजी हुआ, लेकिन हाँ उनसे विरासत में मुझे एक प्यार और डेडिकेशन जो हमारी लाइन के लिए होता है ना, कि अगर करना है तो यही करना है, नहीं करना है तो भी यही करना है, ये दिमाग में बिठा लें।
हम्म।
तो वो एक चीज़ उनसे मिली है मुझे, डोंट गिव अप इररिस्पेक्टिव।
अच्छा।
तो उसके लिए थैंक यू फॉर हिम.
आप बहुत बेहतरीन काम कर रहे हैं और हमारी यही दुआ है कि आने वाले वक्त में ऑडियंस आपको नए-नए किरदारों में देखे।
Ji,
आपका हमारे इस प्रोग्राम में आने के लिए, हमें वक्त देने के लिए बहुत-बहुत शुक्रिया।
thank you so much for calling me, बहुत शुक्रिया।
तो नाजरीन, आज के लिए बस इतना ही। अगले हफ्ते आपसे फिर मुलाकात होगी किसी ऐसी ही अजीम शख्सियत के साथ। फिलहाल हमें दीजिए इजाज़त। आदाब।